हेलो एवरीवन, nematkhanada में एक बार फिर से आप सबों का बहुत बहुत स्वागत है। और आज भी एक Desi पकवान की बारी है। इस Lockdown के समय मैंने कोशिश की है कि बहुत ही कम Ingredient से एक मज़ेदार सा डीप फ्राई स्नैक्स बनाया जाए। तो वीडियो को ध्यान से देखेंगे, अंत तक देखेंगे। साथ में पुदीना और केरी की चटनी भी शेयर किया है जो कि बहुत ही आसान ढंग से बनाया है। और कुछ टिप्स और ट्रिक्स भी मैं आपके साथ शेयर करूंगी जो कि मेरे अपने पर्सनल एक्सपीरियंस हैं। तो चलिए Recipe शुरू करते हैं। तो Phulki बनाने के लिए सबसे पहले हमें Dal को भिगोना होगा। इसके लिए मैंने इसे रात भर पानी में भिगोकर छोड़ दिया था। यूँ तो 2 घंटे भी Dal को फुलाने के बाद आप इसकी फुल्कियाँ बना सकते हैं, लेकिन अगर आप चाहते हैं कि बहुत ही मॉइस्ट और बहुत ही फूली फूली हुई हल्की हल्की फुल्कियाँ तैयार हों तो उसके लिए Dal का 8 घंटे तक फुलाना ज़रूरी है। इससे प्रोटीन की बाउंडिंग ढीली पड़ जाती है और पीसने के बाद ये बहुत ही नरम बनता है। तो अब इसे धोकर और छानकर हमें रखना होगा। अब फूली हुई Dal को मिक्सी पॉट में डाल लेते हैं। अगर इस Dal की आप कचरी बनाना चाहते हैं तो इसमें पानी बिल्कुल इस्तेमाल ना करें और इसे रुक रुक कर चलाते हुए पीसें। इस तरह से दरदरा दानेदार जो पेस्ट बनेगा उससे आप कचरी यानी टाइट फुल्कियाँ बना सकती हैं। इसमें मैं बहुत ही कम मसाला डालने वाली हूँ। तो यहाँ मैं 6-7 कलियाँ लहसुन की और 4 हरी मिर्च डालने वाली हूँ। और लहसुन की जौ की छिलके को हटाने की ज़रूरत नहीं, हटा ले तो ठीक है, वरना ये पीस कर भी बारीक हो जाएगा। यहाँ पर हाफ टी स्पून मैंने पिसा हुआ अदरक का इस्तेमाल किया है। अगर आपके पास अदरक का टुकड़ा है तो थंब साइज़ का एक टुकड़ा इस्तेमाल कर ले, 1 इंच के लगभग का टुकड़ा। 2-4 दाना मैं काली मिर्चों का डाल दे रही हूँ और बस इसमें इतना ही मसाला काफ़ी है। इसमें ज़ीरा तो बिल्कुल नहीं डालना है। और इसकी जो Phulki तैयार होगी उसका टेस्ट बहुत ही हल्का, बहुत ही सॉफ्ट होगा। Phulki भी सॉफ्ट बनेगी और टेस्ट भी बहुत ही सॉफ्ट होगा। तो इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर हमें पीसना है। थोड़ा पानी और डालते हैं और इसे फिर से चलाते हैं। अब आप देख सकते हैं कि ये Dal किस तरह का पिसा हुआ है और इसका टेक्सचर कैसा है।
ये बिल्कुल बारीक पिसा हुआ है, दरदरा नहीं है, और जो इसमें एक आध दाना दिख रहा है उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। तो Phulki के नरम बनने में इस पीठी का सबसे बड़ा हाथ है। जैसी आपकी पीठी होगी वैसा ही आपके Phulki का टेक्सचर होगा, और जैसा इसका पीठी का टेस्ट होगा वैसे ही आपकी Phulki का भी टेस्ट होगा। तो चलिए इसे एक बर्तन में निकाल लेते हैं। अब इसमें जाएगा कटी हुई प्याज। एक बड़ी साइज़ की प्याज को हमने बारीक चॉप कर लिया है, जैसे अंडे का प्याज बारीक काटा जाता है। एक कटी हुई हरी मिर्च, अगर इसे बच्चे खाने वाले हैं तो आप इसे भी अवॉइड कर सकते हैं। अब इसमें 3/4 कप हम पालक का नरम पत्ता डाल रहे हैं। अगर पालक नहीं है तो धनिया की पत्ती डाल लें, या अगर मूली के नरम पत्ते हैं तो वो भी काट कर डाल सकते हैं। अगर पत्ता नहीं है तो इसे स्किप कर दें। स्वाद के अनुसार नमक डालना है। मैंने यहाँ पर 3/4 टीस्पून नमक लिया है। यहाँ पर हमने चौथाई टीस्पून क्रश किया हुआ अजवाइन डाला है। ये चने के दाल की फुल्कियाँ हैं, तो हो सकता है डाइजेशन में प्रॉब्लम हो, तो मैंने यहाँ पर अजवाइन डाला है। अगर किसी को डाइजेशन में प्रॉब्लम है तो वो यहाँ पर हींग का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब यहाँ पर डालना है 1/8 टीस्पून खाने वाला सोडा, जिसे मीठा सोडा कहते हैं, बहुत ही थोड़ी सी मात्रा में। यूँ तो ये बिना सोडा के भी फूली फूली ही तैयार होगी, क्योंकि इसे मैंने बहुत बारीक पीसा है और बहुत देर तक भिगो कर रखा है। अब इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है और मिक्स करने के बाद हमें इसे रेस्ट नहीं देना है, जल्दी से इसकी फुल्कियाँ बना लेना है। चलिए बनाते हैं झटपट वाली आम की चटनी, कच्चे आम और पुदीना वाली चटनी। चलिए तो चटनी हमारी तैयार हो चुकी। अब फुल्कियों को अच्छी तरह से फेंट लेते हैं।
यही Tarika है इसके फेंटने का। इस तरह से फेंटने से हवा इसके अंदर ट्रैप हो जाती है और इस वजह से Phulki हल्की हल्की बनती है।
यहाँ पर हाथों की सफाई का ख़ास ध्यान रखना है। मैंने नाखून काटा हुआ है, नेल पॉलिश नहीं लगाई है, ना ही कोई छल्ला या अंगूठी मैंने पहना है।
अब हाथों से ही गोल गोल फुल्कियाँ हमें तेल में डालकर पका लेना है। मैंने तेल पहले से गरम करके रखा हुआ है। तो दोस्तों, मैंने इस तरह से फुल्कियों को कढ़ाई में डाल दिया है, आप देख सकते हैं। यहाँ पर हमने सरसों का तेल इस्तेमाल किया है।
नो कमेंट प्लीज़, कढ़ाई पर कुछ ना कहें, ये हमारी नॉन स्टिक से भी ज़्यादा बढ़िया कढ़ाई है।
इस Phulki में ज़्यादा मसाला नहीं डालते हैं, लेकिन ये Phulki बहुत ही टेस्टी लगती है। अंदर से बहुत ही नरम और बाहर से बहुत ही क्रंची।
तो आपने देखा मैंने कितने आसानी से इतनी ढेर सारी पकौड़ियाँ बना ली हैं। तो अगर आप भी 2-3 बातों को ध्यान में रखें, यानी कि इसे कितनी देर तक सोक करना है, इसमें कितना पानी मिलाना है और इसे कितना फेंटना है, ये तीनों चीज़ों को अगर फॉलो करें तो आप मुझसे भी बेहतर पकौड़ियाँ बना सकते हैं। तो उम्मीद है आज की वीडियो को आपने एंजॉय किया होगा। तो इसे लाइक और शेयर करें और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching my video. Bye bye.